कंपनी ने सिर्फ दो मिनट का टाइम लिया और 200 लोगों को कंपनी से निकाल दिया। सॉफ्टवेयर की कहानी ना फिर से एक तरह से जूझ रही है सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री, और ख़ास करके वो कंपनियां जो अमेरिका की हैं। अभी मैं एक डेटा मैंने निकाला है, मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि बड़ी-बड़ी कंपनियां, छोटी-मोटी नहीं, बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं गाइस, और जो ये ले ऑफ कर रही हैं। जो डेटा मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, पहले इस डेटा पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा। ये जितने ले ऑफ हुए हैं जनवरी महीने में हुए हैं, और मैं वीडियो बनाता नहीं, लेकिन ये जो दो मिनट में 200 एम्प्लॉइयों को ले ऑफ किया गया ना, मैं डिमोटिवेट नहीं करना चाहता था आप लोगों को, लेकिन एक्चुअलिटी जो है मार्केट की वो मैं आप लोगों को सामने रखना चाहता था और मैं रख रहा हूँ, ठीक है। सबसे पहले यूपीएस कंपनी ने बारह हज़ार एम्प्लॉइयों को फायर किया है। बारह हज़ार गाइस बहुत एम्प्लॉय होते हैं। सैप ने आठ हज़ार एम्प्लॉइयों को निकाल दिया, पेपाल ने ढाई हज़ार लोगों को निकाल दिया। गूगल जो बड़े दावे करता था, मैं भी कहता था गूगल अब नहीं निकालेगा, एक हज़ार लोगों को निकाला। यूट्यूब ने भी सौ लोगों को निकाल दिया, माइक्रोसॉफ्ट ने उन्नीस सौ लोगों को निकाला। अमेज़न का कोई डेटा रिकॉर्ड अभी नहीं है। डिस्कॉर्ड है, टिकटॉक है, पिक्सार है, सेल्सफोर्स ने सात हज़ार लोगों को निकाला, ईबे ने एक हज़ार लोगों को निकाला। उसके अलावा ब्लॉक करके कंपनी, उसने एक हज़ार लोगों को निकाला। स्विगी ने चार सौ लोगों को निकाल दिया, फ्लिपकार्ट ने एक हज़ार लोगों को निकाला। ऐसे में आपके अंदर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क उठता फिर से गाइज, आपके दिमाग में आ रहा, क्या सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री बर्बादी के कगार पे है? क्या सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री एक अलग डायरेक्शन में जा रही है? क्या सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री ख़त्म हो जाएगी? आ, देखो, मैं पिछले दस साल प्लस से इस इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ हूँ, तो काफ़ी उचार उतार चढ़ाव हमने देखा है। इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा उठती भी है चीज़ें, गिरती भी है चीज़ें। तो जो पिछले पाँच साल में हुआ ना, रिजल्ट ओरिएंटेड वर्ड यूज हो रहा कि भाई रिजल्ट ओरिएंटेड काम चाहिए, रिजल्ट ओरिएंटेड चीज़ें चाहिए। अगर आप रिजल्ट ओरिएंटेड नहीं करते हो तो फिर आपके लिए वहाँ दिक्कत है। तो रिजल्ट ओरिएंटेड जब आप काम करोगे तो चीज़ें आपके लिए बेहतर निकल के आएंगी, और आप रिजल्ट ओरिएंटेड काम करोगे तो चीज़ें आपसे अच्छे निकल के आएंगी। अब मैं आपको दो चीज़ें बताना चाहता हूँ। सबसे पहली बात, डरिए मत। सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री का जो ले ऑफ है ना, ये ओल्ड ढर्रे की टेक्नोलॉजी पे जो काम चल रहा था उस डिविजन्स को मैक्सिमम बंद किया जा रहा है। जो काम एआई के थ्रू हो जा रहा है, चैट जीपीटी आ जाने से बहुत सारी चीज़ें एआई एल्गोरिथम के थ्रू हो जा रहा है। जो काम एआई इजीली कर दे रहा है उस चीज़ को कहीं ना कहीं कॉम्प्लिकेटेड मतलब नहीं बनाया जाना चाहिए, वो चीज़ आसान है और उसमें ले ऑफ का जो पॉइंट ऑफ व्यू है कहीं ना कहीं बहुत मायने रख दे रहा है।
एआई ने बहुत सारी चीज़ों को ध्वस्त किया गाइस, और उसी में ये जो layoff है, बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं, अमेरिका लेवल पे है, इंडिया लेवल पे भी कुछ है, तीस हज़ार से ज़्यादा। सोच लो गूगल में कोई जॉब कर रहा होगा, माइक्रोसॉफ्ट में कोई जॉब कर रहा है, अमेजोन में कोई जॉब कर रहा होगा। अमेरिका जैसे रीजन में चालीस पचास लाख से नीचे किसी की पैकेज नहीं होती है, ठीक है। वहाँ खर्चे भी उतने होते हैं और पैकेज भी उतनी ही तगड़ी होती है। तो ऐसे में सवाल उठता है कि क्या अमेरिका जैसे लोकेशन पे, अमेरिका इतनी बड़ी कंट्री है और सॉफ्टवेयर का बादशाह अमेरिका, अमेरिका जैसा ना सॉफ्टवेयर की कंपनियां वर्ल्ड वाइड कहीं पे हैं, अमेरिका जो टेक्नोलॉजी ड्रिवन कंट्री है कहीं ना कहीं घुटने टेक रहा है, ठीक है। इतना बड़ा layoff, क्योंकि मल्टीपल टाइम ये रिपीट हो रहा है। दो हज़ार तेईस में हमने देखा, तेईस में बड़े बड़े layoff हुए, बट दो हज़ार चौबीस में ये उन डिविजन्स को बंद कर रहे हैं जो डिवीज़न मतलब layoff को फेस कर रहे थे, जो डिवीज़न layoff को समझ नहीं पा रहे हैं कि भाई layoff किसकी वजह से हो रहा है, layoff कैसे होगा, क्या चीज़ें हैं जो layoff को इम्पैक्ट करेंगी, वो सारी चीज़ें हैं। तो मेरे हिसाब से देखो, जो सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में जा रहे हैं गाइस, अगर आप नई चीज़ सीख के नहीं जा रहे हो, जो लेटेस्ट ट्रेंड है, जो पाँच साल दस साल चलेगा, तो आपका करियर रिस्क में है, आपका फ्यूचर जो है वो रिस्क में है। कहीं ना कहीं उस चीज़ को आप बढ़ावा नहीं दे पा रहे हो, उस चीज़ को आप आगे लेके नहीं जा पा रहे हो, तो वहाँ पे आपका करियर, आपकी लाइफ, आपका फ्यूचर, बहुत सारी चीज़ें रिस्क में है। वो चीज़ आपको समझना ज़रूरी है। जब तक आप उस चीज़ को समझोगे नहीं, जब तक आप उस चीज़ को ऑप्टिमाइज नहीं करोगे, शायद आपका करियर आगे नहीं बढ़ पाएगा, शायद आपका करियर दांव पे लग जाएगा। तो मेरे हिसाब से गाइस देखो, अगर आप सही से चीज़ों को यूटिलाइज करते हो, सही से चीज़ों को समझते हो, तो आपका करियर आगे जाएगा। नहीं समझते हो, नहीं जानते हो, करियर आपका आगे नहीं जाएगा। सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री है, खतरों का गेम है, खतरों का खिलाड़ी है, तो उसको समझना, उसको जानना, उसको उसी डायरेक्शन में लेके जाना बहुत इंपॉर्टेंट है। एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगा कि इन सब चीज़ों में ना आप अपनी क्वालिटी क्यों इम्प्रूव करिए। जैसे आपका सॉफ्टवेयर फील्ड में हो, सॉफ्टवेयर में क्या क्वालिटी इंप्रूव कर सकते हो, कौन सी चीज़ें जिसको आगे लेके जा सकते हो, कौन सी ऐसी चीज़ें जिससे आपका करियर बेटर जाएगा, वो सारी चीज़ों को समझना बहुत ज़रूरी है। अगर आप उन सारी चीज़ों को समझोगे तो सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में बेरोज़गार नहीं रहोगे। सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में बहुत पैसे हैं। आज भी जो प्लेसमेंट हुआ, पचासी स्टूडेंट का प्लेसमेंट हुआ, जो करोड़ों का पैकेज था, पता उस पर भी रोक लग गई कि भाई इतना मत बताओ, आईआईटी मुंबई से। और सारी जो कंपनियां थी वो जापान की, ताइवान की, एआई से रिलेटेड ही कंपनियां थी। एआई की कंपनियों ने ही इस बार गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, इन सब कंपनियों ने बड़े बड़े पैकेज नहीं दिए, हायरिंग तक नहीं किया, मैं बता दूं कुछ डिविजन्स में। तो ऐसे में आप उम्मीदें लगा सकते हो कि भाई बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपकी समझ से परे हैं, जो आप सोच रहे हो उससे थोड़ा सा अलग है, जो आप सोच रहे हो, जो आप करना चाह रहे हो उससे थोड़ा डिफरेंट है। तो आपको समझ के, सोच के फिर उस पर एक्शन मोड में आना पड़ेगा। जब सोचोगे, समझोगे, जानोगे, तभी आपका करियर आगे बढ़ पाएगा, अदरवाइज आपका करियर आगे नहीं बढ़ पाएगा।
तो गाइज़ मेरा काम था आपको बताना। अब ऐसे में वो कोर इंजीनियरिंग वाले बड़े खुश होंगे, electrical, mechanical, civil, electronics, computer science को छोड़ करके कि भाई कोर इंजीनियर्स बड़ा खुश होंगे कि भाई हमारे लिए तो बढ़िया है। कुछ लोग वो भी खुश होंगे जो कह रहे होंगे कि प्राइवेट जॉब से बढ़िया गवर्नमेंट जॉब है। और ये जो कंपनी है दो मिनट में दो सौ लोगों को निकाली, चलिए इसके बारे में भी थोड़ा सा हम बता देते हैं। ये कंपनी है फ्रंट डेस्क करके है। फ्रंट डेस्क की कंपनी स्टार्टअप कंपनी थी और कंपनी काफ़ी लॉस में थी, काफ़ी चीज़ें उसके अकॉर्डिंग नहीं थी। तो कंपनी ने बोला कि भैया अब हमसे ना हो पाएगा, ले ऑफ कर रहे हैं, कंपनी बंद कर रहे हैं, बाबा टाटा हम दिवालिया हो गए हैं। तो ऐसे में कंपनी बंद करने का डिसीजन लेना पड़ा और चीज़ें नहीं चल पाती यार। जब आपके पास पैसे नहीं आते हैं, पैसे का फ्लो नहीं होता है, तो कंपनी बंद होना लाजमी है। लेट्स सी, देखते हैं कि इस बार का कयामत ज़्यादा कयामत ना हो सॉफ्टवेयर के लिए तो बेटर होगा। वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। और क्या बोलें, करियर काउंसलिंग चाहिए जिन लोगों को, अगर सॉफ्टवेयर में हो, डिप्रेस्ड मत हो, तो वो लोग मेरे से बात कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।